परमेश्वर भला है और उसकी भलाई सदा की है। ये कभी मत भूलिए, उसकी भलाई सदा की है। हमारे हर क्षेत्र में, हर परिस्थिति में उसकी भलाई सदा की है। मैं सच कह रहा हूं आपको। हो सकता है आप, आप, आप अपनी परीक्षाओं से डर जाते होंगे, लेकिन कभी-कभी परमेश्वर आपके जीवन में परीक्षा लेकर आता है, क्योंकि वो चाहता है कि आप उसकी भलाई को देखें। Praise the Lord, hallelujah. मेरे भाई, मेरी बहन, परमेश्वर को जानना और परमेश्वर को समझना बहुत जरूरी है। ये Bible क्यों है, ये कलीसिया क्यों है? ताकि हम परमेश्वर को जानें। या हम सिर्फ चंगाई के लिए आ जाते हैं, अपनी नौकरी की आशीष के लिए आ जाते हैं कि सब मेरी नौकरी अच्छी हो जाए, मेरा धंधा अच्छा बढ़े, मेरी बीमारी निकल जाए। मेरे भाई, प्रभु के करीब आइए, ये सब चीजें निकल जाएंगी। पाप बीमारियों को लेकर आता है। क्यों लाता है आपको पता है? ताकि आपका ध्यान बीमारी में ही रहे। बीमारी शैतान की ओर से आती है, और क्यों आती है? क्योंकि आपका ध्यान बीमारी में रहे, आप परमेश्वर की ओर अपना ध्यान लेके ही ना जाएं। Praise the Lord. परीक्षाओं में, बीमारियों में अगर आप परमेश्वर से प्यार करते हैं, मैं सच कह रहा हूं, ये बीमारियां आपका कुछ नहीं कर सकती हैं, कुछ नहीं कर पाएंगी। आप उस योजना को समझिए ना। हेलो, यीशु मसीह कहता है कि जब तू बादल देखता है तो ये सोचता है कि बारिश आएगी। जब तू प्रकृति को देखकर समझ लेता है कि क्या होने वाला है, तो तू परमेश्वर को क्यों नहीं जानना चाहता? क्यों नहीं समझना चाहता? तू तू उसके क्रूस को क्यों नहीं समझता है? उसके बलिदान को क्यों नहीं समझता है? तू क्यों पाप में रहता है? क्यों आजमाइशों में रहता है? क्यों स्वार्थ में रहता है? क्यों? परमेश्वर का नियम, परमेश्वर की आज्ञाएं बोझिल नहीं है। हालेलुया। मेरे भाई, हमें परमेश्वर को समझना पड़ेगा। अगर आप नहीं जानेंगे उसके वचनों को, शैतान खत्म कर देगा आपको। आप संदेह करते रहेंगे।
अविश्वास करते रहेंगे, आपसी रिश्ते आपके खत्म हो जाएंगे, क्योंकि आप सही ज्ञान के अनुसार नहीं चल रहे हैं, नहीं चल रहे हैं। आज मैं आपको कुछ बताने वाला हूं, बताऊं? आप चाहते हैं कि आपका जीवन बदले? आप चाहते हैं कि आपकी सोच बदले? आप चाहते हैं कि आप वो जीवन जिए जो यीशु चाहता है? क्या आप वो जीवन जी रहे हैं जो यीशु चाहता है? हाँ के ना? आप वो जीवन जी रहे हैं जो यीशु चाहता है? नहीं, नहीं जी रहे हैं वो जीवन आप। Praise the Lord. आप चाहते हैं वो जीवन जीना? पहला यूहन्ना एक का नौ निकालिए जल्दी से।
यदि हम अपने पापों को मान ले,
ध्यान से इस वचन को सुनिएगा और आज का एक एक वचन ध्यान से सुनिएगा, बता रहा हूं मैं। आपके जीवन क्यों नहीं बदल रहे हैं? क्योंकि मैं इतनी मेहनत से वचन सुनाता हूं और आप उन वचनों को लेते नहीं अंदर, इसलिए काम नहीं हो रहा आपके जीवन में। वचन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप उनको ले ही नहीं रहे। ध्यान से इस वचन को सुनिए। ये बात हो रही है मसीह होने के बाद की। ये जो वचन है जो मैं आपको दे रहा हूं, मसीह होने के बाद का वचन है। पहला यूहन्ना एक का नौ पढ़िए बेटा।
यदि हम अपने पापों को मान लें
यदि मैं हम अपने पापों को मान लें,
तो वह हमारे पापों को क्षमा करने और हमें सब अधर्म से शुद्ध करने में विश्वास योग्य और धर्मी है।
हाँ, आमीन। यदि हम अपने पापों को मान लें तो वो हमारे पापों से हमें शुद्ध करने और धर्मी बनाने में विश्वास योग्य है। यदि हम अपने पापों को मान ले तो वो माफ करता है, माफ करता है। वो वो बोल रहा है मांगो, आपने गलती की है मांगो, आपने पाप किया है मानो, मानो, घुटने टेको। प्रॉब्लम क्या हो रहा है? आज मैं आपको प्रॉब्लम बताता हूं। आज का जो मसीह है वो मसीह बनने से पहले अपने आप को यीशु मसीह समझता है। इतना यीशु मसीह भी नहीं समझता जितना आज के मसीह समझते हैं कि हम धार्मिक हैं, हम पवित्र हैं। इसलिए वो ना तो अपने पापों को मानते हैं ना अपनी गलतियों को मानते हैं। आज का मसीह क्या है? आज आप जब पाप करते हैं तो आप मानते नहीं हैं। आप कहते हैं अरे मैंने गुस्सा किया, मैंने गाली दी, लेकिन उसने मुझे गुस्सा दिलाया, उसने मुझे क्रोध दिलाया, इसलिए मैंने गाली दी, इसलिए मेरी गलती नहीं है, मैं क्यों माफी मांगू?
हेलो, मैं क्यों माफी मांगूं? अरे भाई, गाली तुम्हारे मुंह से निकली है, गुस्सा तुमने किया है, माफी तुम्हें मांगनी चाहिए। नहीं नहीं, गुस्सा तो उसने दिलाया, उसने गुस्सा दिलाया, मैंने हत्या की, मैंने गलती कहां की? हेलो, आजकल घरों में यही हो रहा है, मियां बीवी में यही हो रहा है, संबंधों में यही हो रहा है। मैं क्यों माफी मांगूं? गलती उसने की है, मुझे गुस्सा उसने दिलाया है, मुझे धोखा उसने दिया है, मैं क्यों माफी मांगूं? और ये सब तमाशा शैतान देखता है, क्योंकि शैतान जानता है जब तक आप माफी नहीं मांगेंगे आप आजाद नहीं होंगे, आजाद नहीं होंगे आप। जब तक आप, आप क्या चाहते हैं, आप, आपकी आजादी आपके हाथ में है, आपके पति के हाथ में नहीं है, आपकी पत्नी के हाथ में नहीं है। ये गलत फहमी में मत रहिए आप। अगर यीशु मसीह बादलों पर सवार होकर आएगा, वो आपको लेकर जाने वाला है। वो आपको देखेगा कि आप पवित्र हैं कि नहीं है, वो आपको देखेगा कि आप में उसकी आत्मा है कि नहीं है। अगर आप में नहीं होगी तो आपके पति को लेकर जाएगा। लिखा हुआ है ना कि अंतिम समय में एक ही खाट पर दो आदमी सो रहे होंगे, एक उठा लिया जाएगा। लिखा है ना? तो दो आदमी जो खाट पर सो रहे होंगे, क्या दुश्मन होंगे क्या? पति पत्नी होंगे ना, भाई भाई होंगे, भाई बहन होंगे। तो एक को उठा लिया जाएगा और एक रह जाएगा। इसलिए आप अपनी परवाह करिए, आपके मुंह से क्या निकल रहा है। हेलो, इसीलिए इफिसियों चार का छब्बीस सत्ताईस क्या कहता है, देखिए, आपके मुंह से क्या निकल रहा है। मैं कहां पाप में हूं? आपके मुंह से तो कोई पाप नहीं हो रहा ना। मुझे पाप रहित जीवन जीना है। बोलिए, मुझे पाप रहित जीवन जीना है। इसका दायित्व मेरे पास है, मेरे ऊपर है। बोलिए, इसकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर है कि मैं पाप रहित जीवन जीऊं। परमेश्वर पर नहीं है, उसने आपको पवित्र बना दिया है। आपके पति के पास भी नहीं है, आपकी पत्नी के ऊपर भी नहीं है, आपकी मां के ऊपर भी नहीं है, आपके बॉयफ्रेंड के ऊपर भी नहीं है, आपके किसी रिश्ते के ऊपर नहीं है। ये आप पर डिपेंड करता है। हालेलुया। भूख लगती है, आप खाते हैं या आपका पति खाता है? भूख लगती है ना, अपना पेट, आपको अपनी भूख लगती है ना, आपको पता लगता है कि मुझे भूख लगी है। कभी ऐसा हुआ है कि आपके पति को भूख लगी और पता आपको लगाओ?
कभी ऐसा हुआ है क्या? होता है, होता है जब प्यार होता है। खाता कोई नहीं है, दुख किसे होता है? जब प्यार होता है तो ऐसा ही होता है। भूखा कोई रहता है, आंसू कोई बहाता है और कोई हंसता है। <laughs> प्रेज द लॉर्ड। क्योंकि हंसने वाला जानता है ये जो हो रहा है ये कुछ ही दिन के लिए है। Hallelujah, praise the Lord, आमीन। तो मैं क्या कह रहा हूं, आपकी जिम्मेदारी आपके हाथ में है। हाँ जी, इफिसियों चार का छब्बीस सत्ताईस।
क्रोध तो करो पर पाप मत करो, सूर्य अस्त होने तक तुम्हारा क्रोध न रहे
हाँ, आमीन। आगे क्यों?
और न शैतान को अवसर दो।
क्रोध तो करो लेकिन पाप मत करो। सूर्य अस्त तक तुम्हारा क्रोध निकल जाना चाहिए, नहीं तो शैतान को अवसर दोगे आप। आमीन। आपके ऊपर है अपने आप को पवित्र करना, अपने आप को धर्मी बनाना, अपनी धार्मिकता को लेकर चलना। This is up to us, ये हमारे ऊपर है। वो कहता है यदि तू पाप करेगा, यदि तू पाप के लिए माफी मांगेगा तो मैं तुझे माफ करूंगा। Praise the Lord. दो चोर याद हैं आपको? दो चोर जो यीशु मसीह के दाएं और बाएं थे। हालेलुया। देखिए आज पढ़ते हैं लूका तेईस, पढ़िए thirty nine to forty two, forty three.
जो कुकर्मी वहां लटकाए गए थे,
आप यहां दो डाकुओं के बारे में है, ध्यान दीजिए।
जो कुकर्मी वहां लटकाए गए थे उनमें से एक ने उसकी निंदा करके कहा, क्या तू मसीह नहीं? तो
दोनों चोर थे, दोनों को उनकी सजा के मुताबिक सजा दी गई थी, क्योंकि उन्होंने चोरी की थी, उन्होंने हत्याएं की थी, उन्होंने डकैती डाली थी। हालेलुया। अब जब एक चोर है, आप देखिए बाएं वाला जो चोर है उसकी कहानी क्या है, देखिए सुनिए, ध्यान से सुनिए।
एक ने उसकी निंदा करके कहा, क्या तू मसीह नहीं?
हाँ हाँ
तो फिर अपने आप को और हमें बचा।
हाँ,
इस पर दूसरे ने उसे डांट कर कहा, क्या तू परमेश्वर से भी नहीं डरता?
आमीन। अब ये बायां चोर जो है वो क्या कह रहा है? अरे तू मसीह नहीं है। वो यीशु मसीह से कह रहा है, अरे तू मसीह नहीं है, अगर मसीह है तो खुद को भी बचा और मुझे भी बचा। क्या कह रहा है ये? क्यों कह रहा है? क्योंकि ये जो चोर है ये नहीं समझता कि मुझे क्रूस की सजा मिलनी चाहिए।
ये समझ रहा है कि मुझे क्रूस की सजा गलत दी गई है। अरे मैं क्यों, क्यों हूं क्रूस पर? आमीन। मैं क्यों क्रूस पर? अरे उसने भी हत्या की, उसने भी हत्या की, उसने भी हत्या की, उसने भी झूठ बोला, उसने भी धोखा दिया। अरे वो लोग तो आजाद घूम रहे हैं, मैं क्यों क्रूस पर हूं? यही आज के मसीह का आचरण है। आज का मसीह यही सोचता है, अरे वो उसने, वो क्यों नहीं गलती मान रहा है, ये क्यों नहीं गलती मान रहा है, मैं ही माफी मांगू? प्रेज द लॉर्ड, मैं ही अपने पापों की माफी मांगू क्यों? चोर कह रहा है अरे तू अगर मसीह है तो मुझे उतार, क्योंकि मैं क्रूस पर होने के योग्य नहीं हूं, मुझे क्रूस पर बेकार में लटकाया हुआ है। अब देखिए दाहिना जो चोर है वो क्या कहता है, सुनिए।
इस पर दूसरे ने उसे डांट कर कहा, क्या तू परमेश्वर से भी नहीं डरता?
हाँ, आमीन,
तू भी तो वही दंड पा रहा है, और हम तो न्याय अनुसार दंड पा रहे हैं, क्योंकि हम अपने कामों का ठीक फल पा रहे हैं।
आमीन। इस चोर ने अंगीकार किया कि हम दंड पा रहे हैं जो सही है, क्योंकि हमने ऐसे काम किए हैं।
प-,
इसने अंगीकार किया, इसने कहा कि नहीं मैंने गलती की है, मैंने पाप किया। इसने ये नहीं कहा कि यीशु मसीह मेरे माँ बाप से पूछिए, उन्होंने मुझे जब मैंने पहले चोरी की थी तो मेरे बाप ने, मेरे माँ बाप ने मुझे क्यों नहीं रोका था। यीशु मसीह उस आदमी को भी आप दंड दीजिए जिसने मुझे क्रोध दिलाया था, जिसने मुझे गाली दी थी। यीशु मसीह उस आदमी को भी आप दंड दीजिए जिसने मुझे चोरी करने के लिए उकसाया था, उसको भी दंड दीजिए। उस न्यायाधीश से बात करिए जिसने मुझे माफ नहीं किया, दया नहीं दिखाई। उसने क्या किया? नहीं, उन्होंने एक्सेप्ट किया, मैंने गलती की है, मैंने गलती की है, मैंने पाप किया है। आमीन। जैसे ही उसने अंगीकार किया कि मैंने पाप किया है, मैंने गलती की है, I am sinner, मैं पापी हूं। क्या कहा यीशु मसीह ने? पढ़िए आगे।
तब उसने कहा, हे यीशु, जब तू अपने राज्य में आए तो मेरी सुधि लेना।
हाँ,
उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही तू मेरे साथ स्वर्गलोक में होगा।
आमीन, हालेलुया। उसने पूछा यीशु मसीह ने कि तू आगे ये काम करेगा? कब किया था तूने ये काम? क्यों किया था तूने ये काम? पूछा नहीं। उसने अपनी गिल्टी को महसूस किया कि यस मैंने पाप किया है, I am sinner, मुझसे गलती हुई है।
मुझसे गलती हुई है, मैं पापी हूं। यीशु मसीह ने कहा तू आज ही स्वर्गलोक में होगा। और एक चोर जो आज का मसीह है, आज के मसीह क्यों आशीष नहीं पा रहे हैं? पंद्रह पंद्रह साल से, बीस बीस साल से आप कलीसिया में आ रहे हैं, आशीष नहीं पा रहे हैं, अभी भी व्याकुल हैं, अभी भी दुखी हैं, अभी भी जलते हैं आप। क्यों? क्योंकि आप अपनी गलती को मान नहीं रहे हैं। आप दूसरे चोर की तरह हैं जो ये कहता है यीशु मसीह और खुद भी उतारो, मुझे भी उतार, क्योंकि मैं गलत नहीं हूं। अगर मैंने किसी को हत्या कर दी तो यार बहुतों ने की है, मैंने चोरी कर दी तो बहुतों ने की है। यही थॉट है आज के मसीह का। कोई मैं पहला हूं जो झूठ बोल रहा हूं? मेरे चर्च में बहुत है जो झूठ बोलते हैं, उनका क्यों नहीं कुछ हो रहा है, मेरा क्यों हो रहा है? बहुत धोखा देते हैं। मैंने कई मसीहों को देखा है, आप बहाने बनाते हैं। प्रभु यीशु मसीह उस चोर को कोई जवाब नहीं दे रहा था जो ये बोल रहा था कि मैं हत्यारा नहीं हूं, जो ये बोल रहा था कि मैं क्रूस पर चढ़ने के योग्य नहीं हूं, मुझे क्रूस से उतार, कुछ जवाब नहीं दे रहा था। यीशु मसीह ने जवाब दिया नहीं दिया। उसने कहा तू नरक जाएगा, तू नरक जाएगा अगर तू क्षमा नहीं मांगेगा, अंगीकार नहीं करेगा, अगर तू एक्सेप्ट नहीं करेगा कि तेरी गलती है, तो तुझे माफी नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी तुझे माफी। भजन संहिता उन्नीस का तेरह पढ़िए। और इसीलिए आज के आज के मसीहों को माफी नहीं मिल रही है। आप चर्च आ रहे हैं, Bible भी पढ़ रहे हैं, प्रार्थना भी कर रहे हैं, लेकिन अंदर से शुद्ध नहीं है आप, अंदर से शुद्ध नहीं है आप, वचन के अनुसार जीवन नहीं बिता रहे हैं। Praise the Lord. इसलिए आपके अंदर बेचैनी है, इसके लिए इसीलिए आपके अंदर दुख है, इसके लिए इसीलिए आपके अंदर परीक्षाएं हैं, व्यभिचार है, दुख है। पढ़िए साम उन्नीस का तेरह।
तू अपने दास को ढिठाई के पापों से भी बचाए रख।
ठिठाई के पापों से, यहां पर भजनकार कहता है ठिठाई के पाप। कई बार हम मजाक मजाक में पाप करते हैं, कभी कभी हम बहुत मजाक मजाक में पाप कर लेते हैं। अरे यार ये तो मैंने मजाक में कहा था, अरे अरे नहीं नहीं यार मजाक में कहा था। नहीं, वो क्या कह रहा है, जो हम मजाक में पाप कर लेते हैं, जो हम यूं ही पाप कर लेते हैं, जिन पापों को हम पाप समझते ही नहीं। प्रॉब्लम क्या है कि आप जो पाप करते हैं उनको पाप ही नहीं समझ रहे हैं। यहां पर भजनकार क्या कहता है कि मेरी बुद्धि खोल ताकि जिन पापों को मैं पाप नहीं समझ रहा हूं उन पापों को समझूं।
Praise the Lord. भजनकार क्या कह रहा है कि मेरे ठिठाई के किए हुए पापों से मुझे दूर कर। आगे बढ़िए बेटा।
वे मुझ पर प्रभुता करने न पाए।
वे मुझ पर प्रभुता करने नहीं पाए, यानी कि वो जो पाप है आप पर प्रभुता कैसे करता है? बार बार आपसे कराता है, बार बार आपसे वही पाप कराता है, और आप समझते कि ठीक है। शैतान कहता नहीं नहीं, यू आर ओके, आप ठीक है, आप गुस्से में रहिए, आप गाली का जवाब गाली में दीजिए। क्या वचन ऐसा कहता है? हमें कैसा जीवन जीना है, शैतान की तरह या हम यीशु मसीह की तरह जीवन जीने आए हैं? हालेलुया। क्या यीशु मसीह ने गाली सुनकर गाली दी थी? मुझे बताइए, क्रूस पर यीशु मसीह को लोगों ने गाली दी, उसके मुंह पे थूका। हेलो, मेरी तरफ देखिए, यीशु मसीह को लोगों ने गाली दी, उसके मुंह पे थूका। क्या उसने दोबारा थूका? उसने क्या कहा? इन्हें माफ करना, ये नहीं जानते क्या कर रहे हैं। क्यों ये चरित्र हम में नहीं है? कैसे हम आशीष पाएंगे? वो क्या कहता है कि परमेश्वर ठिठाई के पापों से मुझे बचा। आगे,
वे मुझ पर प्रभुता करने न पाए, तब मैं सिद्ध हो जाऊंगा।
हाँ आगे, तब मैं सिद्ध होऊंगा। आप सिद्ध क्यों नहीं हो पा रहे हैं? क्योंकि आपके ठिठाई के पाप, आपके छोटे पाप आप पर प्रभुता कर रहे हैं। नो, आई एम राइट, मैं ठीक हूं, मेरा बाप गलत है, मेरी मां गलत है, ये पड़ोसी गलत है, वो पड़ोसी गलत है, ये पड़ोसी गलत, सब गलत है, मैं ठीक हूं। मैन, मेरे भाई, आप क्यों नहीं सिद्ध हो रहे हैं? आप Bible में ये नहीं लिखा हुआ है कि यीशु मसीह को पाने के बाद आप पाप कर ही नहीं सकते, आप करेंगे। लेकिन Bible में लिखा हुआ है कि अगर आप पाप करते हैं क्षमा मांगिए। हो सकती है आपसे गलती हो जाए, हम इंसान हैं, हम संपूर्ण नहीं हैं, हम यीशु मसीह नहीं हैं, हमसे गलती हो सकती है, सॉरी बोलिए। अगर कोई सामने है जिसका आपने दिल दुखाया है, उसके सामने जाकर बोलिए आई एम सॉरी, मैंने आपका दिल दुखाया है। और अगर वो दूर है, परमेश्वर के माध्यम से प्रार्थना करिए। Praise the Lord. कैसे परमेश्वर की रूह आपके अंदर काम करेगी जब तक आप अशुद्ध हैं? परमेश्वर की आत्मा आपके अंदर काम नहीं, क्यों परमेश्वर ने अपनी आत्मा भेजी है? ताकि वो आपके अंदर काम करे। Praise the Lord. हाँ, मैं सिद्ध नहीं हो जाऊं, उसके बाद पढ़िए,
और बड़े अपराधों से बचा रहूंगा।
और बड़े अपराधों से बचा रहूंगा। ये छोटे छोटे ठिठाई के पाप मुझे बड़े अपराध करवाते हैं।
आप समझते हैं अरे यार छोटा सा झूठ ही तो बोला है, अरे छोटा सा झूठ बोला है, माँ बाप से झूठ बोला है, किसको पता चलेगा। फिर आपको आदत पड़ जाती है। ये छोटे छोटे पाप आपसे बड़े अपराध कराते हैं। Bible कहती है कि छोटा पाप आपसे बड़े अपराध कराता है। छोटे पाप करते करते आपका मन कठोर हो जाता है। आप समझते हैं अरे यार अब तो पहले से ज्यादा इज्जत है मेरी, जब मैं सच बोलता था तो लोग इज्जत नहीं करते थे, अभी तो झूठ बोलता हूं, लोगों को बेवकूफ बनाता हूं और लोग मेरी इज्जत करते हैं। हो सकता है मनुष्यों के बीच में आपकी इज्जत हो जाए, लेकिन परमेश्वर की नजर में आप खत्म हो गए। आपको किसके सामने जीना है? आमीन। आपको किसके सामना करना जाकर स्वर्ग में? परमेश्वर का, मनुष्यों का नहीं। हम कभी मनुष्यों के सामने ठीक होने के लिए अपना जीवन ना जिए। यही होता है। लूका अठारह निकालिए, लूका अठारह नौ से चौदह पढ़िए। यहां पर दो व्यक्ति हैं जो प्रार्थना कर रहे हैं, एक फारसी है और एक चुंगी लेने वाला है।
उसने उनसे जो अपने ऊपर भरोसा रखते थे कि हम धर्मी हैं और दूसरों को तुच्छ जानते थे, यह दृष्टांत कहा।
तो देखिए, यीशु मसीह ने यह दृष्टांत किनसे कहा? लोगों से। किसके बारे में कहा? सुनिए आप, दोबारा पढ़िए।
उसने उनसे कहा जो अपने ऊपर भरोसा रखते थे,
हाँ, जो अपने ऊपर भरोसा रखते थे। कई मसीह हैं जो अपने ऊपर भरोसा रखते हैं, जो अपने ऊपर भरोसा रखते थे, और दूसरे,
दो मनुष्य मंदिर में प्रार्थना करने के लिए गए, एक फरीसी था और दूसरा चुंगी लेने वाला।
हाँ जी,
फरीसी खड़ा होकर अपने मन में यूं प्रार्थना करने लगा, हे परमेश्वर।
एक मिनट, उसने उन लोगों से उस इस जो इस बात के लिए अपने ऊपर भरोसा रखते थे कि हम धर्मी हैं और दूसरों को तुच्छ समझते थे, जो अपने आप को ग्रेट समझते हैं और दूसरों को तुच्छ समझते हैं। जब आप छोटे-छोटे पाप करते हैं ना, और छोटे-छोटे पापों के लिए आप माफी नहीं मांगते हैं, तो आप अपने आप को सही समझते हैं कि मैं सही हूं, मैं क्यों झुकूं, उसने मुझे गुस्सा दिलाया है, मेरी मां ने मुझे गुस्सा दिलाया, क्यों बोला उसने मेरी मां ने ऐसा, अब बात नहीं करूंगी अपनी मां से, मैं मैं अपनी मां से बात नहीं करूंगा। Praise the Lord. जब आप अपने ऊपर भरोसा रखते हैं तो दूसरों को तुच्छ समझते हैं।
अब क्या होता है आगे देखिए, वो फारसी था, आगे बोलिए।
दो मनुष्य मंदिर में प्रार्थना करने के लिए गए, एक फरीसी था और दूसरा चुंगी लेने वाला।
हाँ। हाँ, आगे।
फरीसी खड़ा होकर अपने मन में यूँ प्रार्थना करने लगा, हे परमेश्वर, मैं तेरा धन्यवाद करता हूँ कि मैं दूसरे मनुष्यों के समान अंधेर करने वाला, अन्यायी और व्यभिचारी नहीं और न उस चुंगी लेने वाले के समान हूँ।
हाँ। हम्म।
मैं सप्ताह में दो बार उपवास रखता हूँ, मैं अपनी सब कमाई का दसवां अंश भी देता हूँ।
एक मिनट, हालेलुया। अब देखिए, ये एक धर्मी है, ऐसे कई हमारे यहाँ विश्वासी हैं, वैसे कई विश्वासी। मैं प्रार्थना करता हूं तेरी, मैं उपवास रखता हूं दो बार, मैं पैसा भी देता हूं, मैं दशांश भी देता हूं। यानी क्या लिखा था? जो अपने आप को ऊंचा समझते हैं, जो समझते ही नहीं है कि परमेश्वर क्या है, हमको कैसा जीवन जीना है, जैसा परमेश्वर चाहता है या जैसे हम चाहते हैं। चर्च में ऐसे कई हैं, आप उनसे बोले प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, कैसे हैं आप? उनके चेहरे पर हंसी रहेगी, बनावटी हंसी, कैसे हैं? चर्च में ऐसा शो करेंगे जैसे पूरी तरीके से धर्मी है। आपने कहीं देखा लोगों को कि जब वो प्रार्थना करते हैं तो भारी भारी शब्दों का उपयोग करते हैं, ऐसी प्रार्थना करते हैं। मैंने कई पास्टरों को देखा है, अरे अरे बाप रे बाप, प्रार्थना ही खत्म नहीं होती उनकी। वो शो करते हैं कि हमको प्रार्थना के द्वारा कितना ज्ञान है, मैं कैसी प्रार्थना करता हूं। क्या परमेश्वर चाहता है हम उससे ऐसी प्रार्थना करें? पतरस ने क्या प्रार्थना की थी? जैसी डूबने लगा, पतरस ने कहा मुझे बचा। उसने ये नहीं कहा कि यीशु मसीह तू आ रहा था और जैसे जैसे तूने मुझे कहा आने के लिए तो मैं भी आया, कदम बढ़ाया मैंने, और जैसे मैं एक कदम बढ़ाया और मैंने हवा को देखा और मैं डूब गया, प्रभु मुझे बचा। इतना बोलने की जरूरत तो नहीं है ना। वो हमारा प्रभु है, वो अंधा नहीं है, बहरा नहीं है। Hallelujah, praise the Lord. तो यहां पर क्या हो रहा है कि जो बात समझ नहीं रहा है, ये जो फारसी है ये समझ नहीं रहा है कि पाप कर रहा है। हम चर्च क्यों आ रहे हैं? परमेश्वर चर्च में हमें दीन बनाना चाहता है, नम्र बनाना चाहता है, ताकि हम उसको समझ सकें। जब तक आप में दीनता नहीं होगी, जब तक आप पूरी तरीके से खाली नहीं होंगे, आप प्रभु को नहीं समझ सकते, नहीं समझ सकते। मैंने आपको कई बार बोला है, कई बार, कि आप क्या अपना जीवन, अपना दिन परमेश्वर के वचन के अनुसार चलाते हैं? किस वचन के अनुसार चला रहे हैं? कल का दिन आपने किस वचन के अनुसार चला?
क्योंकि आप वचन समझते ही नहीं है, आप वचन के अनुसार काम नहीं करते, क्योंकि आप Bible पढ़ते ही नहीं है। Bible भी पढ़ते तो एक ड्यूटी के रूप में, प्रार्थना करते हैं एक ड्यूटी के रूप में। हमें परमेश्वर की तरह ही जीना है। Praise the Lord. परमेश्वर आपके मन को जानता है, वो फारसी के मन को जानता है कि फारसी क्या है। आगे बढ़िए, आगे बढ़िए जल्दी से।
परंतु चुंगी लेने वाले ने दूर खड़े होकर स्वर्ग की ओर आंखें उठाना भी न चाहा,
हाँ,
वरन अपनी छाती पीट पीट कर कहा, हे परमेश्वर, मुझ पापी पर दया कर।
हालेलुया। सोचिए क्यों कहा? क्योंकि वो जानता था कि मैं पापी हूं। आमीन। छाती पीट पीट कर उसने कहा कि मुझे बचा ले। मेरे अंदर वो पाप की गंभीरता को जानता था। आज जो आप पाप करते हैं, चाहे आप झूठ बोलते हैं, चाहे आप धोखा देते हैं, चाहे किसी का दिल दुखाते हैं, चाहे आप हत्या करते हैं, चाहे कुछ भी करते हैं, आप उस पाप की गंभीरता को नहीं समझ रहे हैं। आप समझ रहे हैं छोटे से झूठ बोलने से मेरा काम चल गया, धोखा देने से मेरा काम चल गया, ऊंचा बोलने से मेरा काम चल गया, किसी को गाली देने से धमकाकर मेरा काम चल गया, तो यानी कि मैं सही हूं? नहीं, आप समझ नहीं रहे। यीशु मसीह क्यों कहता है कि यदि तू पाप करे और माफी मांगे तो परमेश्वर तुझे माफ करेगा? क्या कि आप पाप की गंभीरता को समझिए। आप समझिए कि पाप कितना बड़ा भयंकर है, पाप को बर्दाश्त नहीं कर सकता परमेश्वर। अपने आप को बड़ा समझाकर अगर आप परमेश्वर के सामने, आप परमेश्वर को झूठा से आपको ठहरा रहे हैं क्या? ये चुंगी लेने वाला क्या था कि मैं पापी हूं। उसने छाती पीट पीट कर कहा मुझे माफ कर। वो देख भी नहीं पा रहा है, वो परमेश्वर को नहीं देख पा रहा, वो नजरें ही नहीं मिला पा रहा है। लेकिन Bible क्या कहती है? वो धर्मी गिना गया। पढ़िए बेटा क्या लिखा हुआ है?
मैं तुमसे कहता हूँ कि वह दूसरा नहीं परंतु यही मनुष्य धर्मी ठहराया जाकर अपने घर गया।
आमीन। अगला पढ़िए चौथवा। हाँ, हाँ, क्योंकि
क्योंकि क्योंकि जो कोई अपने आप को बड़ा बनाएगा वह छोटा किया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा बनाएगा वह बड़ा किया जाएगा।
आमीन। अगर आप अपने आप को बड़ा बनाते कि नहीं नहीं मैं माफी नहीं मांगूंगा, आप समझते कि आप बड़े हो रहे हैं, आप नीचे किए जाएंगे। क्षमा मांगने वाला परमेश्वर ऊंचा उठाता है। अहम करने वाला, घमंड करने वाला कि नहीं मैं गलत नहीं हूं, आप गलत हैं, नीचा करने वाला परमेश्वर उसको नीचा करता है।
और यही होता है, इसलिए इंसान माफी नहीं मांग पा रहा। मेरा, मैं आज आपसे क्या कहना चाहता हूं कि यहां पर लिखा हुआ पहला यूहन्ना एक का नौ, दोबारा पढ़िए पहला यूहन्ना एक का नौ। मेरे भाई मेरी बहन, ये बहुत अद्भुत है और बहुत जरूरी है कि आप उसको समझें। पहला यूहन्ना,
यदि हम अपने पापों को मान ले तो वह हमारे पापों को क्षमा करने और हमें सब अधर्म से शुद्ध करने में विश्वास योग्य और धर्मी है।
यदि हम अपने पापों को मान लें, मेरे भाई क्या आप कभी गलती नहीं करते क्या? मैं आपसे हाथ जोड़ रहा हूं, अगर गलती करते हैं घुटने टेकिए और उससे कहिए मुझे माफी कर दे, मेरे मुंह से गलत शब्द निकल गया है, हे प्रभु मैंने गलत बात सुन ली है, हे प्रभु मैंने गलत बात देख ली है, मुझे माफ कर, मैंने अपने मन में गलत बात लेकर आया हूं, किसी बहन के लिए किसी भाई के लिए मेरे मन में गलत नफरत आई है, प्लीज मुझे माफ कर। उसी समय प्रभु माफ करेगा, उसी समय प्रभु माफ करेगा। लेकिन अगर आप कहेंगे नहीं मैं गलत नहीं हूं, और ये होता है, इस चीज को मानिए आप। यही है, यही है शैतान जो आपको बताता है कि नहीं आप गलत नहीं है, आप गलत नहीं है। यही बात परमेश्वर ने कैन को बोली थी, कैन नहीं समझा। उत्पत्ति चार का सात पढ़िए बेटा।
यदि तू भला करे तो क्या तेरी भेंट
हाँ, कैन ने क्या किया था? दोनों ने अपना अपना दशांश परमेश्वर को दिया, भेंट लेकर आए, और परमेश्वर ने हाबिल के भेंट को स्वीकार किया और कैन के भेंट को स्वीकार नहीं किया। अब देखिए वो क्रोधित हो गया, तो परमेश्वर क्या कह रहा है देखिए।
यदि तू भला करे तो क्या तेरी भेंट ग्रहण न की जाएगी?
हाँ, यदि तू भला करे, एक मसीह की भलाई किसमें है? एक मसीह की भलाई किसमें है? मुझसे बात करिए, अभी बताया मैंने आपको। एक मसीह की भलाई किसमें है? मान ले कि मैंने गलती की है, इसी में मेरी भलाई है। न्याय के सिंहासन के सामने जब खड़े होंगे आप, और जब परमेश्वर आपकी पिक्चर लगाएगा आपको खड़ा होके, आप कहेंगे परमेश्वर मैं तो चर्च जाता था, मैंने तो कोई पाप नहीं किया परमेश्वर, मैं तो दान दशान देता था, जाता था चर्च, बीस साल तक चर्च में गया हूं, अंतिम समय तक जब तक यीशु मसीह आया तब तक मैं चर्च में ही था, Bible मेरे हाथ में था। परमेश्वर कहेंगे अच्छा वेरी गुड, लगाओ इसकी पिक्चर, फिर आपकी पिक्चर चालू होगी।
आपके सामने आपकी पिक्चर दिखाई जाएगी कि आपने क्या किया था। मैंने कल बताया था, जो अंधकार में आपने किया है वो भी दिखाया जाएगा। आप समझ रहे हैं कोई नहीं देख रहा, मैं तो रूम में हूं, किसी ने देखा ही नहीं, कौन है देखने वाला? Bible क्या कहती है? दूसरा कुरिन्थियों चार का पांच कि जो अंधकार में पाप किए हैं तूने, उन पापों को परमेश्वर दिखाएगा कि भैया तूने ये किया है। आमीन। पाप भयंकर चीज है। पहला कुरिन्थियों चार का पांच।
इसीलिए जब तक प्रभु न आए, समय से पहले किसी बात का न्याय न करो।
हाँ,
वही अंधकार की छिपी बातें ज्योति में दिखाएगा।
वही अंधकार में छिपी बातों को ज्योति में दिखाएगा। जो आपने अंधकार में पाप किए। आप सोच रहे हैं कि मैंने घर में किसी को गाली दे रहा हूं, मैं घर में किसी के लिए बुरा कह रहा हूं, परमेश्वर नहीं देख रहा है। परमेश्वर अंधकार में छिपी हुई बातों को दिखाएगा कि तूने अंधकार में बोला था ये। हालेलुया। वही वो कैन को बता रहा है। उत्पत्ति चार का सात पढ़िए।
यदि तू भला करे तो क्या तेरी भेंट ग्रहण न की जाएगी?
हाँ,
और यदि तू भला न करे तो पाप द्वार पर छिपा रहता है और उसकी लालसा तेरी ओर होगी और तुझे उस पर प्रभुता करनी है।
हाँ, हाँ, आमीन। यदि तू भला करे, कैन ने क्या किया? क्रोध किया हाबिल के ऊपर। हाबिल की गलती क्या थी? कोई हाबिल की गलती थी? वो भेंट लाया, परमेश्वर ने उसकी भेंट स्वीकार कर ली। इसमें गलती हाबिल की थी? नहीं थी। ऐसे ही होता है। हम कई मसीहों से, कई लोगों से, अपने पासवान से गुस्सा हो जाते हैं ऐसे ही, क्योंकि पासवान ने हमारी बात नहीं मानी, पासवान हमें नहीं समझ रहा है। दस साल से हम आ रहे हैं और आप हमारी बात नहीं समझ रहे हैं, ओके, हम आपसे नाराज हैं। कोई बात, प्रभु आपको बुद्धि दे। हालेलुया। क्या किया हेबिल? हाबिल ने कुछ किया? वो अपनी भेंट लेकर आया, उसने चढ़ाया। क्यों क्रोधित हुआ? क्योंकि उसमें पाप था। उसने कहा भला काम करे, अगर तू भलाई करे तो ऐसा नहीं होगा। पढ़िए बेटा चार का सात दोबारा, अगर तू भलाई करे,
यदि तू भला करे तो क्या तेरी भेंट ग्रहण न की जाएगी?
आमीन। अगर तू भला करे तो क्या तुझे ग्रहण नहीं किया जाएगा? आपको ग्रहण क्यों नहीं कर रहा परमेश्वर? क्योंकि आप भला नहीं कर रहे हैं। आपकी भलाई किसमें है? ताकि आप मांगे कि आप गलत हैं, आप पाप हैं, आपने पाप किया है, मानिए, यस मुझसे गलती हो गई है प्रभु।
शैतान आपको शिक्षा देता है, अरे अगर आज तूने मान लिया तो जिंदगी भर मानना पड़ेगा। अक्सर ये पति पत्नियों के बीच में होता है। पत्नी कहती नहीं इतनी जल्दी मैं नहीं मानूंगी हार, इतनी जल्दी मैं नहीं कहूंगी, इनको झुकाऊंगी, ये तो कल ये फिर बोलेंगे। पति को झुकाते झुकाते वो औरत प्रभु के सामने से चली जाती है। आमीन। क्यों हम घर में मसीह नहीं रह पाते? क्यों हम घर, एक मसीह को प-, कैसे पहचाना जाता है पता आपको? एक सही मसीह को कैसे पहचाना जाता है? चर्च में नहीं। आप चर्च में किसी मसीह को पहचान नहीं सकते। आप किसी मसीह को उसके बच्चों के द्वारा पहचान सकते हैं। उसके बच्चों से पूछिए कि तेरी मम्मी कैसी है, कितने बजे उठती हैं, पापा को कितनी बार गुस्सा करती हैं, कितनी बार खाना नहीं देती हैं, या फिर आपके घर में जो काम करने वाली बाई है वो बताएगी। वो चुपचाप काम करती रहेगी, सुनती रहेगी। ओ, ये पास्टर है, ये पास्टर की वाइफ है। हेलो, मैं हमें अपने घर में भी परमेश्वर की उपस्थिति में रहना है। आप लोग ये मत भूलिए कि आपको सिर्फ चर्च में ही आशीष मिलेगा। घर में आप छह दिन रहते हैं, आप घर में कौन सी क्रिया करते हैं, कैसे प्रतिक्रियाएं करते हैं, उस पर आपका जीवन आधारित है। छीनने की कोशिश मत करिए, देने की कोशिश करिए। मैं सच कह रहा हूं, जिस दिन आप में देना शुरू हो जाएगा ना, सिर्फ पैसे की बात नहीं है, अपने अहम को दीजिए, अपने घमंड को दीजिए। गलती हो गई है, माफी मांगिए, मुझसे गलती हो गई है। हो सकती है गलती, किसी से भी हो सकती है। Praise the Lord, hallelujah. इसलिए वो कहता है परमेश्वर कि तू अगर भला काम करता तो तू क्रोधित नहीं होता। भला काम क्या है? अगर कैन कहता परमेश्वर मुझे पता ही नहीं था कि ये भेंट लानी है, I am sorry परमेश्वर, मुझे बताइए ना कौन सी भेंट लानी है, मैं अगली बार लाऊंगा। क्या परमेश्वर उसे सजा देता? नहीं देता।
बुद्धि मांगो। याकूब की पत्री क्या कहती है? जो बुद्धि मांगता है उसको बुद्धि दी जाएगी। एक का पांच। Praise the Lord. हम क्यों नहीं मांगते हैं? हम क्यों नहीं सीखना चाहते? हमें नहीं आता है। मैं तकरीबन रोज बारह से तेरह घंटे Bible पढ़ता हूं। रोज बारह से तेरह घंटे मैं कोशिश करता हूं मनन करूं, Bible पढ़ूं, बैठता हूं बारह से तेरह घंटे पढ़ने की कोशिश। लेकिन मैं फिर भी बता रहा हूं, मुझे इसमें बहुत कुछ नहीं आता है, बहुत कुछ नहीं आता मुझे। मैं आज भी रोता हूं, मुझे प्रभु बता, एक एक वचन को समझने के लिए मैं घुटने पे आता हूं, प्रभु मुझे बता मैं नेक्स्ट संडे क्या दूं। आज संडे दिया है ना, मैं आज शाम को बैठ जाऊंगा घुटने पे कि मैं नेक्स्ट संडे अपने बच्चों को क्या दूं, तब मैं दे पाता हूं आपको। हर सुबह जब मैं सोमवार को उठता हूं, उससे पहले मैं तैयार करता हूं, मैं मांगता हूं कि प्रभु मैं आज क्या दूं बच्चों को। अपने भाई बहन जो Youtube में, जो जूम में जुड़ रहे हैं, कहाँ कहाँ से जुड़ते हैं हमारे चर्च में, आप लोग जो नहीं जुड़ते प्लीज़ जुड़िए, आशीष पाएंगे। सुबह की जो सभा है हमारा बहुत आशीषित सभा है, हिंदुस्तान के और बहुत स्टेट से लोग सुनते हैं, जुड़ते हैं। साढ़े छः से सात, आधा घंटा निकालिए प्रभु में, जुड़िए, अपनी नींद को थोड़ा सा बाय बाय करिए। Praise the Lord. जब तक हमारे अंदर पाप रहेगा हम उसकी भलाई को नहीं देख पाएंगे। देखिए उड़ाऊ पुत्र की कहानी बताता हूं दो मिनट में, उसके बाद हम वचन बंद करेंगे। लूका पंद्रह अठारह
मैं अब उठकर अपने पिता के पास जाऊंगा और उससे कहूँगा कि पिताजी, मैंने स्वर्ग के विरुद्ध और मैं और तेरी दृष्टि में पाप किया है।
वचन क्या कहता है? छोटे पुत्र ने पाप किया, उसने बाप से कहा मेरा हक कहां है, मेरा हक कहां है? बाप ने दे दिया, बड़े बेटे को भी दे दिया। छोटा बेटा चला गया, उसने अयाशी में ऐश करने में वो सारा पैसा कमा दिया, और ऐसी हालत आ गई कि सुअरों सुअरों के खाने से वो खाना खाना शुरू कर दिया उसने। जो जो खाना सुअर खाते थे वो खाना उसे मिलता था। तब उसे एहसास हुआ, उसने क्या किया कि मैंने पाप किया है। उस समय उसने क्या एहसास किया? Hello, I am a sinner. उसने ये दोष नहीं लगाया। उसने क्या दोष लगाया? अरे यार मुझे ऐसे दोस्त मिल गए थे तो मैंने पाप किया। अरे मेरा बाप अगर उस समय मुझे रोक लेता तो मैं आज ये नहीं करता। अरे मेरा बड़ा भाई अगर मेरा हाथ पकड़ लेता तो मैं ये नहीं करता। क्या उसने करा? नहीं, मैंने पाप किया है। आपका जीवन है, आपके डिसीजन आपके हैं। आप किसी पर तोहमत मत लगाइए कि उसने ऐसा किया तो ऐसा किया। आपके पास बुद्धि है, अपना डिसीजन लीजिए।
इसलिए उसने क्या कहा उड़ाऊ के पुत्रों ने, मैंने पाप किया है। और मैंने पाप सिर्फ अपने पिता के विरुद्ध नहीं किया है, स्वर्गीय पिता और जमीनी पिता के विरुद्ध पाप किया है। जैसे ही उसने पाप का अंगीकार किया, जैसे ही उड़ाऊ पुत्र ने अपने पाप का अंगीकार किया, उसकी बुद्धि खुली। उसने पाप, उसने पिता की भलाई को देखा कि मेरे पिता के घर में नौकर हैं, वो जब नौकरों को खिला सकता है तो मुझे क्यों नहीं खिलाएगा। क्या ये बात अगर उसे पहले याद आती तो वो जाता? क्योंकि शैतान ने उस बात को रोक रखा था। वो पाप की भलाई को, वो पिता की भलाई को समझ ही नहीं पा रहा था। पहले उसके जहन में जब वो लेकर गया पैसा, पिता की भलाई उसको नहीं समझी। लेकिन जब उसने पाप का अंगीकार किया, यस मैंने पाप किया है, अपने स्वर्गीय पिता के विरुद्ध पाप किया है और अपने जमीनी पिता के विरुद्ध पाप किया, मैंने पाप किया है, तब उसके सामने पिता की भलाई खुली। उसने कहा मैं जाऊंगा और मेरा पिता मुझे गले लगा लेगा। और वो पिता के पास आया और पिता ने गले लगा लिया। अंगीकार करिए, खत्म हो जाएंगे आप, क्योंकि यीशु स्वर्ग तभी लेकर जाएगा जब अंगीकार करेंगे आप। उस दाहिने वाले चोर को यीशु मसीह तभी ले गया, उसने कहा यस मैं पापी हूं। उसने माफ किया, यस मुझे पापी, यस मैं पापी हूं। आप दिन में कई पाप करते होंगे, रात को सोते समय अंगीकार करिए। अगर आपसे मुंह, आपके मुंह से कोई गलत शब्द निकला है, अंगीकार करो, अलर्ट रहो कि परमेश्वर प्लीज मुझे बताइए, मुझे चौकन्ना रखिए। ठिठाई के पाप क्या है? अरे मैंने आपका दिल दुखाया, मुझे पता ही नहीं लगा। यह है ठिठाई के पाप, जो आपको शैतान ने बुद्धि बंद कर दी कि आप पाप कर भी रहे हैं और आपको पता ही नहीं है, और आप मासूम बने हुए कि नहीं हमको पता ही नहीं चला, नहीं आपको बुरा लग गया, हमको पता ही नहीं लगा। अपना इलाज कराइए आप। परमेश्वर जब आपको सामने रखेगा तो ये नहीं बोलेगा, आप ये नहीं कह सकते परमेश्वर से, अच्छा परमेश्वर ये पाप था जो मैंने आपके विरुद्ध किया, अरे मुझे पता ही नहीं था। पता नहीं था, कोई बात नहीं बहन, ये रास्ता नरक में जाता है, वहां जाइए, वहां आपको सब पता चलेगा। नरक की आग आपको बताएगी। नहीं कि मेरे मुंह से ऐसे निकल गया होगा। ये है ठिठाई के पात्र, भजन संहिता उन्नीस का तेरह। ठिठाई के पात्र ऐसे ही निकल गया होगा। अरे मेरा मन ये नहीं, मेरा ये नहीं था मतलब आपसे ऐसे करने का, मेरा मतलब ये नहीं था कि मैं आपको दुख दूं। अरे Praise the Lord. शैतान किसी भी रूप में आपको, आपकी आत्मा को नष्ट करना चाहता है, ये याद रखिए। उसका मकसद है कि वो आपकी आत्मा को नष्ट करे, जिसको यीशु मसीह ने अपने लहू के द्वारा शुद्ध किया है, जीवित किया यीशु मसीह ने अपने बलिदान के द्वारा। इसलिए चौकन्ने रहिए, चौकन्ने रहिए शैतान की चाल से। No, we have to alert. हमें हर पल पवित्र रहना है, चाहे हमारा शरीर पवित्र हो ना हो, लेकिन हमें अपनी आत्मा को पवित्र करना है। और उड़ाऊ पुत्र ने समझ लिया कि मैंने पाप किया है। उसने अंगीकार किया कि मैंने पिता के विरुद्ध, स्वर्गीय पिता के विरुद्ध पाप किया है, और पिता ने उसे स्वीकार किया और सोने की अंगूठी दी। आपके लिए भी इनाम है, आपके लिए भी इनाम है, इसी पल इनाम है, अगर आप घुटने पे आकर अपने पापों को मानते हैं। मानना चाहते हैं? आपने जो पाप किया आपको याद आ रहे हैं? आपके मन में ऐसा कोई पाप है जो आपने किया, याद है? याद आ रहे हैं? घुटने पे आइए, घुटने पे आइए। अगर ऐसा कोई पाप आपको लगता है कि मैंने किसी भाई के लिए, किसी बहन के साथ, किसी आदमी के संग किया है, अपने पड़ोसी के संग किया, अपने पति के संग किया है, अपनी पत्नी के संग किया, अपनी बहन के संग किया, अपने भाई के संग किया है, अगर आपको याद आ रहा है कोई ऐसा पाप जिसे अब तक आप पाप नहीं समझते थे और आपको आज लगा कि अरे ये तो पाप है, अभी माफी मांगिए परमेश्वर से। घुटने पे आइए, घुटने पे आइए, हालेलुया, घुटने पे आइए। अरे बका हिंदू शिकलारी, हालेलुया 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 हालेलुया। घुटने पे आइए, माफी मांगिए, माफी मांगिए, शर्माइए मत। परमेश्वर यहाँ पर है, माफी मांगिए, माफी मांगिए, माफी मांगिए। ओ रे बाबा का हिंदू रे मामंदो शिकलारी, hallelujah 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 hallelujah. तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास, तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास। हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे। हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे। हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे।
हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे। हाथों को उठाइए। यीशुआ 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 यीशुआ। हालेलुया। तेरे पास आता हूँ यीशु। मांगिए उससे, बोलिए, अपना मुंह खोलकर बोलिए, उससे मांगिए मुझे प्रभु क्षमा करे। तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे। हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे। अपने हाथों को उठाइए। यीशुआ आ, यीशुआ आ, यीशुआ। जो काम देख रहे हैं इस समय, आप अपने घुटने पे आइए, प्रार्थना करिए, परमेश्वर आपको आशीष करेगा, परमेश्वर आपको आजाद करेगा। जो इस समय Youtube पे देख रहे हैं, जो Facebook पे देख रहे हैं, इसी समय घुटने टेकिए, माफी मांगिए, अपने पापों से छुटकारा मांगिए, परमेश्वर आपका माफ करेगा। हालेलुया। तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास, तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे। हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे। यीशुआ आ, यीशुआ आ, यीशुआ। यीशु मसीह के नाम से आपके चरणों में आते हैं। धन्यवाद, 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 धन्यवाद। आपकी कृपा दृष्टि, आपका आशीष हम पर बना रहे परमेश्वर। धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद। बुद्धि, ज्ञान और समझ आप देते हैं परमेश्वर। यीशु मसीह के नाम से मांगते, धन्यवाद देते हैं। जिन भाई बहनों ने परमेश्वर अप-, अपने परमेश्वर तेरे सामने आए हैं माफी के लिए, क्षमा के लिए, परमेश्वर उनको आजाद कर, आजाद कर, आजाद कर। यीशु मसीह के नाम से मांगते, धन्यवाद देते हैं। यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना आपके पुत्र यीशु मसीह के नाम से करते हैं। प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की, हम सब कहेंगे जोर से तालियां बजाइए पिता परमेश्वर के लिए, पवित्र आत्मा के लिए, यीशु मसीह के लिए। कोई बोलेगा हालेलुया, हालेलुया। बोले यीशु मसीह की, यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। प्रभु आपसे बहुत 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 प्यार करता है।